Hello friends, welcome to my channel Anurag Yt edit. आज हम बात करेंगे बाल विकास की प्रमुख अवस्थाओं की। पहली अवस्था है प्रसव पूर्व अवस्था। ये नौ महीने या 270 या 280 दिन तक मानी जाती है। इस अवस्था, ये अवस्था माता के गर्भाधान से शुरू होती है। सेकंड अवस्था है शैशवावस्था, जो कि जन्म से दो वर्ष तक रहती है। इस अवस्था में शिशु पूर्ण रूप से माता पिता पर निर्भर रहता है। उसका व्यवहार मूल प्रवृत्तियों पर आधारित होता है। शारीरिक, मानसिक व अधिगम की अवस्था तेज गति से होती है तथा इसमें नैतिकता का अभाव रहता है। नेक्स्ट अवस्था है पूर्व बाल्यावस्था, जो कि दो से छः वर्ष तक मानी गई है। इसमें बच्चा अनुकरण द्वारा सीखता है। इस अवस्था में जिज्ञासा बहुत ज़्यादा होती है तथा पूर्व बाल्यावस्था को टॉय एज भी कहते हैं। ये भाषा अर्जन के लिए संवेदनशील चरण है। इस अवस्था में बच्चा कल्पनाशीलता वाले गेम्स में एक्टिव रूप से भाग लेता है। नेक्स्ट अवस्था है उत्तर बाल्यावस्था, या इसे बाल्यावस्था भी कहते हैं, जो कि छः से बारह वर्ष तक रहती है। पहला पॉइंट है, इसमें इसे तार्किक चिंतन की अवस्था भी कहते हैं। इसे आरंभिक स्कूल की अवस्था कहा जाता है। ये गंदी अवस्था भी इसे बोला जाता है। इसे स्फूर्त की अवस्था या स्मार्ट एज भी कहा जाता है। इसे खेलों की अवस्था या गेम स्टेज भी कहा जाता है। इस अवस्था में संग्रहण की प्रवृत्ति विकसित होने वाली होने लगती है तथा बाल्यावस्था को टोली समूह या गैंग की अवस्था भी कहते हैं। सबसे प्रमुख पॉइंट है कि बाल्यावस्था को जीवन का अनोखा काल कहा जाता है। अगली अवस्था है किशोरावस्था, जो कि तेरह से अठारह वर्ष तक मानी गई है। इसे जीवन का सबसे कठिन काल कहते हैं तथा जीवन का सबसे कठिन काल किशोरावस्था का है किलपैट्रिक ने। इसे संघर्ष, तनाव, आंधी, तूफान और उलझा की उलझन की अवस्था भी कहते हैं। ये माना है स्टने हॉल ने। ये स्टने हॉल का कथन है कि किस अवस्था को संघर्ष, तनाव, आंधी, तूफान और उलझन की अवस्था कहा जाता है। नेक्स्ट है, इसमें विषमलिंगी आकर्षण होता है। तो इस अवस्था को स्वर्ण काल या गोल्डन एज भी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, इस अवस्था में वीर पूजा की भावना होती है तथा किशोरावस्था में बच्चे अमूर्त चिंतन करने करते हैं। Thank you friends.